इसमें हम आपको वर्ण विचार के विशे में पहले आपके समने भासा और व्याक्टन जो है वे आपको पढ़ाया जा चुका है अब वर्ण विचार वर्ण विचार करते हैं वर्णों पर विचार करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं वर्ण कहते किसे हैं ये बात हमें सबसे पहले देखने हैं तो भासा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण करते हैं करते हैं करते हैं कि वर्ण की भासा की सबसे छोटी इकाई जो होती है उसे वर्ण कहा जाता है अब किसी भासा की वर्णों की विवस्थिक सब्सक्राइब को अब करते हैं कि वर्ण माला विसे करते हैं ये तो वह हमारा वर्ण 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 किसे कहते हैं अब इसमें वर्ण माला किसी कहते हैं वर्ण माला किसी कहा जाता है तो इसे देखें तो किसी भासा की वर्णों की तो के वर्णों के दिवस्थित वर्णों के विस्थित जो संभू होता है उस संभू को से विस्थित विस्थित संभू को वर्ण माला करें विस्थित संभू को वर्ण माला कहते हैं तो इसमें संभू है तो इसमें कि किसी भासा के वर्लों के पिरस्थित सम्हुब्भू वर्ण माला कहते हैं वर्ण किसे कहते हैं वर्ण किसे कहते हैं तो आप वर्ण के मिसें बताएंगे कि इसमें वर्ण जो है वो भासा की सबसे छोटी इकाई को कहा जाता है भासा की सबसे छोटी इकाई जो है वो वर्ण कहलाती है और वर्ण माला किसे कहा जाता है किसी भासा के वर्णों के व्यवस्थित सम्हुब्भू को वर्ण माला कहा जाता है उसे वर्ण माला कहते हूं इस प्रकार से यहां पर यह हुआ हमारा व्यस्थित सम्हूं तो व्यस्थित तो यहां पर व्यस्थित जो समू है उसे वर्ण माला कहते हैं अब हम देखते हैं कि हिंदी वर्ण माला को दू भागों में किस पकार से बांटा जाता है तो भागों में कि बांटा जाता है कौन कौन से भाग हैं यह हम देखते हैं कि कि वर्ण माला है हिंदी वर्ण माला जो है हिंदी वर्ण माला को दो भागों में पांटा गया है हिंदी वर्ण माला जाता है एक स्वर्व दूसरा वियन जाने यह दो भाग हुए और इसमें सबसे पहले हम देखते हैं स्वर्व किसे कहते हैं स्वर्व किसी कहते हैं सबसे पहले आता है जो वर्व बिना किसी की साहता के बिना किसी की साहता के स्वर्व स्वर्व अच्छरीत होते हैं अच्छरीत होते हैं स्वर्व स्वर्व कहते हैं स्वर्व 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 और ठाध्र आगे कहते हैं कि हिंदी वर्ण मागा कितने भागों में पांटी जा सकते हैं कहते हैं हिंदी वर्ण मागा को दो भागों में पांटा देया है दो भागों में इसको पांट सकते हैं एक स्वर्ण दूसरा व्यांजन अब स्वर और वेंजन बताने के बाद हमारे सामने बात आती है कि स्वर किसे कहते हैं वेंजन किसे कहते हैं तो स्वर किसे कहते हैं इसकी परिभास आप देखते हैं जो वर्ड बिना किसी की सहयता के अपने आप उच्छरित होते हैं कि अपने आप मोल जाते हैं बिना सहेता कि किसी की को यसा अनगी जाती है बिना सहजेता कि अपने आप उच्छा पूच्चरिक होते हैं उन्हेशुर का कहने जाता है तो इसमें इन की संध्यां ग्यारे होती है इनकी संख्या 11 होती है इनकी संख्या 11 होती है बिरीं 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 ए आई ओओ ए बिरीं आई आई ओ आउ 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 तो ये हुए हमारे एक, डो, ती, चार, पाट, छे, साथ, आठ, नो, दस और ग्यारे इनकी संख्याद ग्यारे होती है आउ आई आ आ आउ आ आ आ आ आ आउ आउ आ आ आ आ आ आ आ आ आ की स्वर्के कितने भेद माने जाते ह्ते आ अब आम सोर्के भेदों को देखेंगे यह तो आपके समय में आ गया होगा कि भासा कि सबसे छोटी एकाई को वर्ण कहते हैं किसी भासा के वर्णों के विवस्थित संभू को वर्ण वाला कहते हैं और हिंदी वर्ण माला में हिंदी वर्ण माला को दो भागों में बाटा जाता है एक स्वर और एक वियंजन वियंजन किसे कहते हैं जो वर्ण मिना किसी की सहायता के स्वतहा उच्छरित होते हों में स्व कहते हैं और इनकी संख्या क्या रहा होती है ए था इए ओ री ए आई ओ आउ ये हमारे ग्या रहा हुए अब हम इसकी बात में देखते हैं कि स्वर्ज वह कितने भेदों से परते जा सकते हैं कि स्वर्ज के कितने धेल होते हैं यह देखते हैं तो स्वर्ज कि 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 कर देखते हैं कि क सरों के किजने बेड़ोंते हैं अब इसमें सर के तीन बेड़ोंते हैं कि तीन बेड़ोंते हैं एक हरस दूसरा अब दीर के कि तीन बेड़ोंते हैं प्रूट्ट स्वर्ग के कि अ कि सवर्ग के तेन भेद होते हैं थाट लुए र सवर्भ, ढुसरा तिर्धश्वर, थीर्धभॉत। में थी बेद लेकिन थावनियु फस्वर्ग है कि भलत ब्वात करते हैं इसके दिचने बात करते हैं रस्र किसे कहते हैं, देवी किसे कहते हैं, प्रुद किसे कहते हैं, इस किसे में हम चप्चा करेंगे। सबसे पहले देखते हैं, रस्रस्र जो है, वह किसे कहा जाता है, अर्थाथ इसकी क्या परिमासा है। रस्रस्र झाल झाल लुक्त स्वर्ड ये हुए हमारे तीन स्वर्ड अब तीनों स्वर्ड के बिसे में हम बात करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि किसमें राश्रासर्ण जो है राश्रासर्ण की परिभासा इस परिभासा के जिन स्वर्व के उच्चारन में जिन सरों के उच्छारण में एक मात कारता समय लगता है जिन सरों के उच्छारण में एक मात्रा का एक मात्रा का समय लगता है लगता है उन्हें फ्रस्ट सर कहते हैं इनकी संख्यात चार माले जाते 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 हैं इनकी चार संख्यात चार माले जाते हैं इनकी संख्यात चार होती है इनकी संख्यात चार में जिन स्वरों के उच्चार में जिन स्वरों की उच्छर में तुम मात्रा का समय नुक्सा है दो मात्रा का समय नुक्सा है उने प्यूसर कहते हैं उन्हें देर्धिस्वर कहा जाता है इनकी सभिख्या साथ हुआ है इनकी संख्यात साथ होती है साथ होती है आ-बश्यात All आ-ई, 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 ख शह ediyor इसमें देविश्वर जिन स्वर्वों के उच्छरण में दो मात्रा का समय लगता है उन्हें देविश्वर कहा जाता है इनकी संख्या साथ होती है आ ए ओ ए आई ओ यह को साथ अब यह को अमारा वेश्व और वेग अब इसके बाद में हम देखते हैं कि एकर अधाया प्लुटस्वर प्लुटस्वर में प्लुटस्वर कि परिवासां प्लुटस्वर को देखते हैं कि जिन स्वरों के उच्चारण में हैं जिन स्वरों के उच्चारण में जिन स्वरों के उच्चारण में तीन मात्काता समय रखा है तीन मात्रा का समय लगता है यह देखिए प्लुटस्वर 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 जिन स्वरों के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है उन्हें दिल रिस्वर कहते हैं, इनकी संख्या साथ होती है, आ, ए, उ, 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 ए, आई, ओ, आउ, पुरुद्सवर, जिन सवरों के उप्राण में तीन मात्रा का समय लगता है, वह, देखिए, झाल, बस्जा प्रिणा दिए, इनकी जफए, भ, भ, ही, इनकी बड़ता है, प्रयों के तीन, औरी उनकी साथ होती है, प्राइब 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 त्रीन मार्टाता समय लगता है प्रुट सुरकेट अब इसका जना उता है इसका जना तीन होता है इसका जना होता है तो इसे प्रकार से हमने देखा कि भासा की सबसे छोटी इकाई को वर्ड कहते हैं किसी भासा के वर्डों की विवस्चित समूं को वर्ड माला कहते हैं हिंदी वर्ड माला को दो भागों में बाचा गया है एक स्वर्ड और एक व्यंजन अब इन में स्वर्ड किसे कहते हैं व्यंजन किसे कहते हैं सबसे पहले हम स्वर्ड देखते हैं जो बरण बिना किसी की सहायता की स्वपहर उचलित होते हो उन्हें हम स्वर कहते हैं अर्थात में स्वर कहलाया जाते हैं अब इनकी संख्या 11 मानी जाती है 11 होती है स्वर्भ कौन-कौन से ए आ ए ए उ ओ री ए आई ओ आउ जिर्प में तो इसे प्रकार से यहां अब देखा जाता है कि स्वर्भ कितने प्रकार के होते हैं स्वर्भ के कितने वेद होते हैं तो इसमें तीन प्रकार स्वर्भ तीन प्रकार के होते हैं एक हमारा होता है रस्वर्भ रस्ट स्वर्थ दूसरा होता है देल के स्वर्थ और तेसरा होता है प्लुथ प्लुथ स्वर्थ तो तीन प्रकार के हमारे सामने ये स्वर्थ होए अब यहां देखा जाता है कि ये रस्वस्वर किसे कहते हैं जिन स्वरों का उचाड़न जिन स्वरों के उचाड़न में एक मात्रा का समय लगता है वे रस्वस्वर कहलाते हैं इनकी संख्या यहां पर इनकी संख्या ग्यारे माले जाती है ए आदी ए ओ जिरी ए आई ओ आउ तो इसे तक कर यह हुआ अब इसमें जिन स्वरों के उचाड़न में एक मात्रा का समय लगता है इनकी संख्या चार माले जाती है चार संख्या के अंतरगर्द देखते हैं ए ए ए ए ओ अब दिर्वस्वर आता है जिन स्वरों के उचाड़न में दो मात्रा का समय लगता है उन्हें दिर्वस्वर कहते हैं इनकी स संध्यासाथ माले जाती है आ ए ओ ए आई ओ और प्रुद्सवर इसी प्रकार से कि प्रुद्सवर जिन शरूं के उचाण में तीन मात्रा का समय लगता है उन्हें प्रुद्सवर कहते हैं तो इस तकार इनका चिन्न आपको हमने बताया इनका चिन्न इस तकार होता है ऐसा चिन्न होता है तो यहां पर स्वरों के विशे में वेंजलों के विशे में हम आप उकल बताएंगे और आज कीवन इतना है